Hello everyone, welcome to Arts Study Made Easy. Arts Study Made Easy में आपका बहुत बहुत स्वागत है। As you know that we have started political science series of class 6. This is the first lecture of chapter 5 that is Panchayati Raj. तो आज हम लोग एक नया चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं जो कि क्लास सिक्स के political science का चैप्टर फिफ्थ है जो Panchayati Raj नाम से। तो इसको हम लोग देखते हैं आगे क्या है। तो what happens after people elect their representative. तो जब लोग किसी अपने रिप्रेजेंटेटिव को वोट करके इलेक्ट कर लेते हैं उसके बाद क्या होता है, कभी आपने सोचा है? How are decisions made, लोग जो है डिसीजन कैसे लेते हैं, ठीक है, वे लोग जो है जो लोग इलेक्ट होते हैं वो डिसीजन कैसे लेते हैं। Let's look at how this takes place in rural areas. हम लोग चलिए आगे इस चैप्टर में देखेंगे कैसे ये रूरल एरिया में ये सारे फंक्शन जो है काम करता है। Here we look at Gram Sabha. इसमें हम लोग एक ग्राम सभा के बारे में देखेंगे। Gram Sabha which is a meeting where people directly participate. तो ग्राम सभा क्या होता है, एक मीटिंग होता है जहाँ पे लोग जो है डायरेक्ट जाते हैं, ठीक है, बिना किसी हिचक के आराम से जा सकते हैं और उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। And seek answers from their elected representative. और जिन लोगों को उन्होंने वोट दिया है उससे जो है सवाल पूछ करके आंसर एक्सपेक्ट करते हैं, ठीक है। अगर उनको कोई समस्या है तो वो अपने रिप्रेजेंटेटिव से सवाल पूछते हैं कि हाँ अगर सड़क नहीं है तो सड़क क्यों नहीं बनवाना बनवाया भाई आपने। तो ये सब जो है सवाल वो लोग पूछते हैं, उसका आंसर भी उन लोगों से एक्सपेक्ट करते हैं। तो it is a special day today, everyone's rushing to get to Gram Sabha. आज एक स्पेशल दिन है। आज मतलब ये लेक्चर में नहीं, इसमें जो एक स्टोरी चलेगा उसके बारे में बात हो रहा है। एक स्पेशल डे है, सभी लोग जो है गांव के जो है ग्राम सभा की तरफ भाग रहे हैं, भाग रहे हैं मतलब थोड़ा जल्दी में जा रहे हैं। Do you know why, आपको ये पता है ऐसा क्यों हो रहा होगा कि सभी लोग जा रहे हैं? Because the Gram Sabha is holding its first meeting after the election of the new Gram Panchayat. क्यों? क्योंकि ग्राम सभा जो है वो अपना पहला मीटिंग रखा है ग्राम पंचायत के इलेक्शन के बाद, यानी कि किसी पंचायत में जो इलेक्शन हुआ था तो उस इलेक्शन में जीतने के बाद जो रिप्रेजेंटेटिव चुने गए तो वो लोग जो है अपना पहला मीटिंग रखे थे लोगों के साथ। The people of Hardas village are keen to find out what their new panchayat, ठीक है, what their new panchayat function वगैरह, शायद यहाँ पे कुछ मिसिंग है। तो हरदास गांव का एक स्टोरी है, यहाँ के लोग जो है काफ़ी ज़्यादा एक तरह से एक्साइटेड है जानने के लिए कि क्या उनका पंचायत वाले क्या काम करेंगे। तो अभी आप ग्राम सभा ग्राम सभा सुन रहे हैं तो कन्फ्यूजन हो रहा होगा, तो पहले इसको क्लियर करते हैं कि ग्राम सभा क्या होता है। तो Gram Sabha is a meeting of all adults who live in an area, ठीक है, कवर्ड बाय ए पंचायत। तो एक पंचायत के अंदर जितने भी एडल्ट हैं, ठीक है, तो वे लोग एक मीटिंग में पार्टिसिपेट करते हैं और उस मीटिंग का क्या नाम है, ग्राम सभा होता है। This could be only, this could be only one village और अ फ्यू विलेजेस। तो ग्राम सभा जो है किसी एक गांव का भी हो सकता है या एक से अधिक गांव का भी हो सकता है।
In some states as in example above, तो किसी किसी स्टेट में जैसा कि ऊपर एग्जाम्पल देखे जिसमें हरदास गांव के बारे में, a village meeting is held for each village. तो हर एक गांव के लिए क्या होता है, किसी किसी स्टेट में हर एक गांव के लिए ये मीटिंग होता है। Anyone who is 18 years old और more and who has the right to vote is a member of the Gram Sabha. तो जो कोई भी उस गांव में 18 साल या 18 साल से ऊपर का है, जिस किसी को भी वोट देने का अधिकार है, वो क्या कर सकता है, ग्राम सभा का मेंबर बन सकता है या मेंबर होता है, वो जा करके ग्राम पंचायत की मीटिंग में शामिल हो सकता है। यही होता है ग्राम सभा। अब हम लोग देखते हैं कि ग्राम सभा क्या होता है। तो Gram Sabha meeting begins with panchayat president who is also called the sarpanch and the members of the panchayat the panch presenting a plan और repairing the road that connects the village to the main highway. तो हरदास गांव में क्या होता है, ग्राम सभा का मीटिंग शुरू होता है। मीटिंग में कौन-कौन रहता है, तो पंचायत प्रेसिडेंट रहता है जिसको सरपंच कहा जाता है, ठीक है। और मेंबर जो है उस पंचायत के जो मेंबर होते हैं जिनको पंच कहा जाता है, तो वे लोग जो है एक साथ उस मीटिंग में बैठते हैं और वे लोग डिस्कशन करते हैं कि रोड का रिपेयरिंग करवाया जाए, जो रोड हाईवे पे जाके कनेक्ट होता है, मतलब गांव से जो रोड हाईवे को जोड़ता है उसको क्या करवाना है, रिपेयरिंग करवाना है, और इसी मुद्दे पे बातचीत चल रहा होता है। After this the discussion moves to the subject of water and water shortages. इस रोड वाले डिस्कशन के बाद जो है उन लोगों का, सरपंच और पंचों का डिस्कशन कहाँ पे जाता है, गांव में पानी और पानी को लेकर के कुछ समस्याएं हैं, कुछ कमी है, उस पर डिस्कशन चला जाता है। Every village panchayat is divided into ward. तो एक जो विलेज का पंचायत होता है वो काफ़ी सारे वार्ड में बटा होता है, स्मॉलर एरिया, वार्ड यानी कि छोटे-छोटे एरिया में एक पंचायत है उसको छोटे-छोटे एरिया में बांटा जाता है। Each ward elects a representative who is known as ward member और पंच। हर एक वार्ड से क्या होता है, एक रिप्रेजेंटेटिव चुना जाता है जिसको वार्ड मेंबर कहा जाता है, ठीक है। पंचायत को वार्ड में बांटा जाता है और वार्ड में, वार्ड से जो आदमी खड़ा होता है, इलेक्शन लड़ता है और जीतता है, उसको क्या बोला जाता है, वार्ड मेंबर या पंच भी बोला जाता है। तो all the members of the Gram Sabha also elect a sarpanch who is the panchayat president. तो अब जितने भी मेंबर होते हैं ग्राम सभा के, ठीक है, तो वो लोग एक सरपंच को भी चुनते हैं जो कि क्या होता है, पंचायत का प्रेसिडेंट होता है एक तरह से। The ward panch and the sarpanch form the Gram Panchayat, sorry the ward panch है, sorry sorry the ward panch and the sarpanch form the Gram Panchayat. तो जो वार्ड के पंच लोग होते हैं जो चुने जाते हैं और जो एक ओवरऑल सरपंच होता है, तो ये लोग मिल करके क्या बनाते हैं, ग्राम पंचायत बनाते हैं। The Gram Panchayat is elected for 5 years. तो इंडिया में जो है, जो ग्राम पंचायत है वो 5 सालों के लिए इलेक्ट होता है। एक बार चुने जाने के बाद वो 5 साल तक कार्य करता है। The Gram Panchayat has a secretary who is also the secretary of the Gram Sabha. तो ग्राम पंचायत का एक सेक्रेटरी भी होता है जो कि जो ग्राम सभा होता है ठीक है, उसका सेक्रेटरी होता है। This person is not an elected person but is appointed by the government. तो इसको शायद कर्मचारी बोलते हैं गांव में, पता नहीं इसका हिंदी क्या है सेक्रेटरी का, यहाँ पे मुझे नहीं मालूम। तो जो इलेक्टेड पर्सन होते हैं, ये जो सॉरी ये जो सेक्रेटरी होते हैं तो ये इलेक्टेड नहीं होते, यानी कि लोग इनको नहीं चुन करके भेजते हैं, ये लोगों का रिप्रेजेंटेटिव नहीं होते हैं, इनको सरकार अपॉइंट करती है, सरकार जो इनको बहाली करती है ताकि ये गांव में जा कर के क्या कर सके, काम कर सके। इनका काम क्या होता है, तो the secretary is responsible for calling the meeting of the Gram Sabha and Gram Panchayat. तो जो सेक्रेटरी होता है वो ग्राम सभा या और जो ग्राम पंचायत का मीटिंग होता है ना, तो उस मीटिंग को बुलाना इसका काम होता है। And keeping a record of the proceeding, और वहाँ पे जो जो प्रोसीडिंग हुआ, जो भी मतलब बातचीत हुआ, काम हुआ, उसका एक तरह से रिकॉर्ड रखना इसका काम होता है सेक्रेटरी का। तो इस lecture में इतना ही। Thank you for watching, stay tuned with us.